नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, पीसीएस 2021 परीक्षा को ध्यान में रखते हुए जो सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज शुरू की गई है, उसमें आज आप लोगों ने पांचवा टेस्ट दिया जो पर्यावरण और पारिस्थितिकी का था, और अब हम लोग उस टेस्ट को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें पहला प्रश्न हमारा है, पर्यावरण से अभिप्राय है, कहने का मतलब पर्यावरण क्या है। तो पर्यावरण जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, परि और आवरण। कहने का मतलब ये है कि जैसे यदि मैं अपने आप को एक जीव समझूं और मेरे चारों तरफ जो भी है, पेन, पेंसिल, कॉपी, किताब, घर, पर्वत, चट्टान, ठीक है, हवा, पानी, जो कुछ भी हमारे चारों तरफ घेरे हुए है, या कोई कुत्ता, बिल्ली, गाय, भैंस, जो कुछ भी हमारे आसपास है, वो सब मिलके क्या बनाते हैं, पर्यावरण, ठीक है। कोई भी जीव जंतु और उसके चारों तरफ का आवरण है, ठीक है, वो चाहे सजीव हो चाहे निर्जीव, ठीक है, चाहे वह सजीव हो चाहे निर्जीव, वो सब मिलके क्या बनाते हैं, पर्यावरण। कहने के मतलब पर्यावरण में सब कुछ समाहित होता है, ठीक है। उसमें जीव और अजीव दोनों घटक एक दूसरे से अंतःक्रिया करते हैं, हम उनसे प्रभावित होते हैं और हम निर्जीव से प्रभावित होते हैं और निर्जीव चीज़ें हमसे प्रभावित होती हैं, ठीक है। तो वो सब मिलकर क्या बनाते हैं, पर्यावरण। तो यदि हम इनके ऑप्शन को देखें तो पर्यावरण से अभिप्राय क्या है, तो ये पर्यावरण की बेसिकली परिभाषा पूछ रहा है, ठीक है। तो देखें, भूमि, जल, वायु, पौधों एवं पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो उनके चारों ओर अस्तित्व में है। मैं वही बात है ना कि जैसे मैं अपने आप को एक स्थान पर रखूं और मेरे चारों तरफ जो भी चीज़ है, चाहे भूमि हो, चाहे जल, वायु, पौधे हों, पशु हों, प्राकृतिक दुनिया, चाहे जो कुछ भी हो, वो सब क्या है, पर्यावरण का अंग है, ठीक है। दूसरा क्या है, उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे हुए, वही चीज़ है दूसरे तरीके से लिखी गई, जो ऊपर बात लिखी गई वही दूसरे तरीके से लिख दी गई है, ठीक है। भौतिक, जैविक एवं सांस्कृतिक तत्वों की अंतःक्रिया व्यवस्था जो अंतः संबंधित होते हैं, ये सब के सब बातें क्या है, एक ही बातें हैं। तो इस प्रकार इसमें हमारा सही हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। अगर पर्यावरण की बात आती है तो सब कुछ, आप जहाँ बैठे हैं उसके चारों तरफ जो कुछ भी आपको दिख जाए, सूक्ष्मदर्शी सूक्ष्मदर्शी से भी दिख जाए, वो भी पर्यावरण का हिस्सा है, ठीक है। एक सिंपल सी बात आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है कि धारणीय विकास इसके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है। तो धारणीय विकास जिसे इंग्लिश में कहा जाता है Sustainable development, ठीक है, मतलब कहने का यह है कि जो प्राकृतिक संसाधन है, प्राकृतिक संसाधन की अगर हम बात करें, जैसे वन हो गया, खनिज संसाधन हो गया जिसमें कोयला हो गया, पेट्रोल हो गया, या भूमिगत जल हो गया, या भूमि हो गई, इन सब का उपयोग इस प्रकार किया जाए कि हमारी आने वाली जो पीढ़ी है उसके लिए भी बचा रहे, हम अपने अपने लिए उपयोग भी कर लें और जो हमारी आने वाली पीढ़ी है उसके लिए हम बचा के भी रखें। वही होता है धारणीय विकास, Sustainable development, जिस पे इसमें बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? प्राकृतिक संसाधन, ठीक है। प्राकृतिक संसाधन का इस प्रकार उपयोग कि हमारी आने वाली पीढ़ी के लिए वह बचा रहे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि सतत विकास के लिए आवश्यक है। सतत विकास, Sustainable development, मतलब ऐसा विकास जो बराबर होता रहे, ठीक है, हमारी आने वाली पीढ़ी के लिए भी ऐसा विकास करें, हम अपना विकास इस प्रकार करें कि जो भी प्राकृतिक संसाधन है, जो भी जीव जंतु हैं, जो भी पेड़ पौधे हैं, वो और जो हमारा वायुमंडल है वो हमारे लिए अच्छा हो ही, साथ में साथ जो हमारी आने वाली पीढ़ी है उसके लिए भी वो बेहतर हो। तो सतत विकास के लिए आवश्यक क्या? जैव विविधता का संरक्षण। मतलब जो जैव विविधता का अर्थ ये होता है कि जैसे हम जहाँ पे हैं उसके चारों तरफ कितने प्रकार के पेड़ पौधे, कितने प्रकार के जैव जीव जंतु रहते हैं, ठीक है, उनमें ज़्यादा बहुत मात्रा में मतलब कई वैरायटी के हों, जैसे बंदर हैं तो कई वैरायटी के बंदर हमारे आसपास रहें, तो ये हो जाएगा जैव विविधता, अलग अलग प्रकार की चीज़ें हैं। पेड़ पौधे, आम, इमली, नीम, सहतूत, मतलब जितने भी पेड़ अगर आपके बाग में है तो ऐसा होगा उस बाग में विविधता ज़्यादा है, ठीक है। एक बाग में अगर ढेर सारे तरीके के पेड़ पौधे हैं, ढेर सारे तरीके की पक्षियाँ हैं, तो कहा जाएगा क्या विविधता ज़्यादा है। जहाँ विविधता ज़्यादा होती है वहाँ पे जो हमारा ये जो तंत्र चलता है, ठीक है, इकोनॉमिक बैलेंस होता है, वो अच्छे से बना होता है, ठीक है। क्योंकि खाद्य जाल और खाद्य श्रृंखला में आपने पढ़ा है कि एक जंतु के ख़त्म हो जाने से दूसरा भी अपने आप ख़त्म हो जाता है। तो जैव विविधता का संरक्षण करेंगे तो ये हमारा पर्यावरण बहुत दिनों तक सही से अच्छे से बना रहेगा। प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण, मतलब प्रदूषण को भी हम बचाएं, मतलब ऐसा ना करें कि हम अपने आवश्यकता के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कोयला का प्रयोग करें, उससे निकलने वाली जो S O two, C O two गैसें हैं वो हमारे पर्यावरण को दूषित करें, जिससे आने वाली पीढ़ी के लिए खतरा पैदा हो, ऐसा भी ना करें। निर्धनता को घटाना, एक्चुअली जो उन्नीस, उन्नीस सौ बानवे में एक सम्मेलन हुआ था रियो डी जेनेरियो में, उसमें ये बात कही गई थी कि Sustainable development के लिए हमें निर्धनता को घटाना भी पड़ेगा, इसलिए यहाँ ये भी ऑप्शन सही है, क्योंकि निर्धन लोग जो होते हैं ज़्यादातर प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करते हैं, उनको पता भी नहीं होता किस तरीके से दोहन करना है, वे अपने हिसाब से करते रहते हैं, वो प्राकृतिक संसाधन नष्ट हो जाते हैं। तो निर्धनता जैसे जैसे घटेगी वैसे वैसे वे उन प्राकृतिक संसाधनों को छोड़कर कुछ अच्छे संसाधनों पर, जैसे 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 गैस सिलेंडर जब गांव में आया तो लोग लकड़ियाँ काटना बंद कर दिए, ठीक है, इससे क्या हुआ, लकड़ियों का जो दोहन था वो रुक गया। तो इस प्रकार निर्धनता जैसे जैसे घटेगी वैसे वैसे क्या सतत विकास बढ़ेगा। तो ये तीनों चीज़ें उसमें आवश्यक है, इसलिए उपयुक्त सभी सभी यहाँ पे सही है, ठीक है। अगला प्रश्न देखें कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए। प्रकाश संश्लेषण, श्वसन, जैव पदार्थों का अपक्षय, ज्वालामुखी क्रिया, उपयुक्त में से कौन सी क्रियाएं पृथ्वी पर कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती है? मतलब ये पूछ रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो वायुमंडल में जाती है किसके द्वारा जाती है? तो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा तो नहीं जाती, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा नहीं, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है कि पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड गैस को ग्रहण करते हैं, ठीक है, पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड गैस को वायुमंडल से ग्रहण करते हैं, सूर्य का प्रकाश लेते हैं, नीचे उनका जो जड़ होता है वो जल अवशोषित करता है, खनिज लवण को अवशोषित करता है, जो तने के माध्यम से जाइलम द्वारा पत्तियों तक पहुंचा दिया गया। अब पत्ती में क्या है? क्लोरोफिल है। अब क्लोरोफिल पत्ती में मौजूद है, सूर्य का प्रकाश दिन है, सूर्य का प्रकाश भी मिल गया, नीचे से जल चला गया, पत्ती में उधर से वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड आ गई, तो पत्ती ने क्या किया? कार्बोहाइड्रेट बना लिया। तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया में कार्बोहाइड्रेट बना और ऑक्सीजन निकल गया और ऑक्सीजन विमुक्त हो गया, जो जल होता है उससे ऑक्सीजन निकल के वायुमंडल में चला जाता है। तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड का क्या हुआ? प्रकाश संश्लेषण में उसका उपयोग हुआ, निकला नहीं। दूसरा श्वसन, जब हम श्वसन करते हैं, चाहे हम श्वसन करें चाहे पेड़ पौधे, तो वे कार्बन डाइऑक्साइड गैस को वायुमंडल में छोड़ते हैं। पहली बात, यहाँ पे ऑक्सीजन निकली थी, प्रकाश संश्लेषण में कौन सी गैस निकली? ऑक्सीजन। यहाँ पे निकली हमारी ऑक्सीजन। श्वसन में कौन सी गैस निकली? CO2, ठीक है, चाहे पेड़ पौधे श्वसन करें चाहे हम। जैव पदार्थों का अपक्षय, एक होता है जैव जैव पदार्थ, एक होता है अजैव, मतलब जिसमें जान नहीं। अजैव मतलब चट्टान का अपक्षय होता है तो उसमें कोई गैस वैस नहीं निकलती, लेकिन जो जैव पदार्थ होते हैं उनका जो अपक्षय होता है, मतलब जब वो सड़ते हैं, जैव पदार्थ का अपक्षय का मतलब क्या हो, सड़ रहे हैं ना, जब सड़ते हैं तो बहुत प्रकार की गैसें निकलती हैं, उसमें से एक आपका कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है। क्यों? आपने देखा जब आटा गूंथ के रख देते हैं, उसमें यीस्ट मिला देते हैं तो वो पोरस हो जाता है। पोरस क्यों होता है? क्योंकि उसके बीच से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। तो अगर जैव पदार्थ सड़ रहे हैं तो भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है, ठीक है। ज्वालामुखी क्रियाएं उपयुक्त, ज्वालामुखी क्रियाएं जब होती हैं तो भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। तो जो दूसरा, तीसरा और चौथा है, इनके द्वारा वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ी जाती है। पहला प्रकाश संश्लेषण द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड को उपयोग किया जाता है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? तो आपका हो जाएगा केवल दो, तीन और चार, ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि आप लोग डिस्क्रिप्शन मतलब वीडियो का जो आप टेक्स्ट देते हैं उसका वीडियो सॉल्यूशन जरूर देखा करिए, क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि जिस टॉपिक से मैं क्वेश्चन उठा के आपको दिया हूँ उस टॉपिक के जो क्वेश्चन नहीं दिया हूँ उनको मैं आपको समझा दूँ, जिससे आपकी पूरी की पूरी टॉपिक और जिससे क्वेश्चन उठाया गया आपकी तैयार हो जाए, ठीक है, क्वेश्चन आंसर के माध्यम से। क्योंकि अभी दो महीने बाद टेस्ट है तो आपको सब विषय पढ़ा के दो महीने में नहीं ख़त्म किया जा सकता, लेकिन दो महीने में क्वेश्चन आंसर के माध्यम से हम उसको आप तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है। तो यही माध्यम मुझे सबसे उचित लगा, इसलिए प्रतिदिन आपका 25 क्वेश्चन का टेस्ट होता है, सब्जेक्ट वाइज होता है टेस्ट। ये नहीं कि एक ही दिन, एक दिन में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन का टेस्ट लें। हमारा मोटो यह है कि एक हफ्ते में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन हम दे दें, इसलिए हम उसको क्या करते हैं, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन के बंडल में हमने बांट लिया, ठीक है, और उसको हम प्रतिदिन आपको देते हैं। और इस प्रकार एक हफ्ते में आपके सभी विषय से पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। और जब आप डिस्क्रिप्शन देखेंगे तो 25 क्वेश्चन आपके 50, 75, 100 में परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए टेस्ट प्रतिदिन आप देने आइए। री एजुकेशन के जो टेलीग्राम ग्रुप है, आप वहाँ पे जाके अपने जो आपका टेलीग्राम का एप्लीकेशन है वहाँ आप सर्च कीजिएगा ReEducation IAS academy, ठीक है, ये डाल के आप सर्च कीजिएगा, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। आप इसको ज्वाइन कर लीजिए और प्रतिदिन चार बजे आके अपना टेस्ट दीजिए। और जिसको नहीं पता कैसे ज्वाइन करें, इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है उसमें मैंने लिंक लगा दिया, आप उस पर आप टच करके, ठीक है, आप जाके टेलीग्राम पे शाम चार बजे टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। तो आप ये वीडियो पूरा देखें और अपने ज्ञान का वर्धन करें, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? वो Jal chakra में, क्योंकि जल का जो वाष्पन होता है, Jal chakra कैसे पूरा होता है? पानी बरसा, जमीन पे गिरा और फिर क्या हो, वह वाष्पित होता है, फिर आसमान में जाता है, फिर संघनित होता है, फिर क्या नाम है, बारिश होती है, फिर जमीन पे आता है। तो यही तो पूरा Jal chakra हो गया ना। तो उस Jal chakra में एक कड़ी होती है वाष्पन की क्रिया। ये वाष्पन की क्रिया और जो दूसरा होता है क्या नाम है, एक होता है वाष्पन, एक होता है वाष्पोत्सर्जन। वाष्पन और वाष्प वाष्पोत्सर्जन इस दो क्रियाओं के द्वारा जल वाष्पित होकर क्या होता है, पर्यावरण में, वायुमंडल में जाता है, ठीक है। तो Jal chakra में सौर विकिरण महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि वाष्पन तभी होगा जब सूर्य की किरणें जल पर पड़ेंगी। और दूसरी बात, जो वाष्पोत्सर्जन होता है उसके लिए क्या सूर्य की किरणें ही जिम्मेदार हैं, ठीक है। इन दोनों क्रियाओं द्वारा जल वायुमंडल में पहुंचता है। आपको अगर आइडिया नहीं कि वाष्पोत्सर्जन द्वारा कितना जल वायुमंडल में जाता है, तो मैं आपको बताऊं कि एक किलोग्राम गेहूं पैदा करने के लिए गेहूं के पौधों को 500 लीटर जल की जरूरत होती है। तो इतना लीटर जल एक किलोग्राम पैदा करने के चक्कर में वाष्पोत्सर्जन क्रिया द्वारा वायुमंडल में छोड़ा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, इसका आंसर हो जाएगा आपका क्या, Jal chakra, ठीक है, जल चक्र, इसमें सौर विकिरण जरूरी है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, वर्षा की मात्रा निर्भर करती है। वर्षा की मात्रा निर्भर करती है वायुमंडल की नमी पर, ठीक है, वायुमंडल की नमी पर। जब वायुमंडल में नमी बढ़ती है तो आपकी वर्षा ज़्यादा होती है। क्यों? आपने देखा है कि मार्च, अप्रैल, मई इन महीनों में क्या होता है, शुष्क मौसम होता है, ठीक है, आपके मौसम काफ़ी शुष्क होता है, होंठ फटते हैं, ठीक है। ठंडियों के दिनों में आप देखिए शुष्क मौसम होता है, जलवाष्प नहीं होती तो आपके होंठ होंठ फटने लगते हैं, ठीक है, आपकी स्किन से भी जो जल होता है बाहर निकलता है। तो जब वायुमंडल में नमी नहीं होती तो आप देखिए कि मार्च, अप्रैल, मई यहाँ तक बारिश नहीं होती, लेकिन जैसे ही वायुमंडल में नमी बढ़ती है, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, इधर क्या होती है, बारिश होती है। तो वायु वर्षा की मात्रा किस पर निर्भर करती है, वायुमंडल की नमी पर। नमी ज़्यादा है तो वर्षा होगी, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि वायु एक मिश्रण है, शुष्क वायु में नाइट्रोजन गैस की मात्रा कितनी होती है, ठीक है। ये पहले बता रहा है कि इस क्वेश्चन में कि वायु क्या है, एक मिश्रण है, ठीक है, मिश्रण है, कई गैसों का मिश्रण है। दूसरी पूछ रहा है कि शुष्क वायु में नाइट्रोजन गैस की मात्रा कितनी होती है, ठीक है। तो ये कितनी होती है, अठहत्तर परसेंट। नाइट्रोजन कितनी होती है, अठहत्तर percent. Point zero three percent जो है ये क्या होती है आपकी, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। पॉइंट जीरो थ्री परसेंट आपका क्या है, ये आपका सी ओ टू है। पॉइंट नाइन थ्री परसेंट क्या है आपका, आपका आर्गन है। पॉइंट नाइन थ्री परसेंट आपकी आर्गन गैस है और इक्कीस परसेंट के आसपास क्या आपका ऑक्सीजन है और अठहत्तर परसेंट क्या है, नाइट्रोजन है। इस प्रकार आपने चार क्वेश्चन देख लिए, ठीक है। ये अलग-अलग परीक्षाओं में अलग तरीके से पूछे जाते हैं, तो ये चारों वैल्यू आप याद रखिएगा। कभी-कभी आपको कार्बन डाइऑक्साइड के लिए पॉइंट जीरो फोर परसेंट भी मिल जाएगा कभी-कभी ऑप्शन में, लेकिन जब ये मिलेगा तो ऑप्शन में ये नहीं मिलेगा, ठीक है, पॉइंट जीरो थ्री परसेंट, क्योंकि इन दिनों क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा वायुमंडल में थोड़ी बढ़ी है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग जैसी घटनाएं हो रही हैं, उसमें तापन हो रहा है। तो कभी पॉइंट जीरो फोर मिल जाए तो आप लगा सकते हैं, लेकिन जब ये आएगा तो पॉइंट जीरो थ्री आपके ऑप्शन में नहीं रहेगा, ठीक है, नहीं विवादित क्वेश्चन हो जाएगा। अगला प्रश्न हम देखें, हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित नोबल गैसों में से कौन सी वायु में नहीं पाई जाती। ये कह रहा है कि इनमें से कौन सी गैस वायु में नहीं पाई जाती। हीलियम पाई जाती, ठीक है, हीलियम वायु में पाई जाती बहुत कम मात्रा, point zero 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 five percent, ठीक है। हीलियम कितनी होती है, point zero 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 five, ठीक है। कभी इसकी मात्रा नहीं पूछी जाएगी, मैं बता रहा हूँ कि कितना कम पाया जाता है। नियान भी पाई जाती है, ठीक है, नियान भी पाई जाती है, और आपके वायुमंडल में आर्गन पाई जाती है पॉइंट नाइन थ्री परसेंट, लेकिन रेडान गैस आपके वायुमंडल में नहीं पाई जाती, ठीक है, रेडान गैस आपके वायुमंडल में नहीं पाई जाती। अगला प्रश्न अगर हम देखें तो हमारा ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य पेड़ पौधों का नहीं है।
पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करते हैं, बात बिल्कुल सही है। पेड़ पौधे क्या करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करते हैं, ये बात सही है। शोर, जो शोरगुल होता है उसका अवशोषण करते हैं, ये भी सही है। आप एक बार अपने बाग में जाके चिल्लाइए, एक बार खुले मैदान खेत में जाके चिल्लाइए। जब खेत में चिल्लाएंगे तो आवाज़ बहुत दूर तक जाएगी, लेकिन आप बाग में चिल्लाएंगे तो आवाज़ दूर तक नहीं जाएगी। क्यों? क्योंकि उसकी पत्तियों से टकरा के आवाज़ क्या होती है, वहीं पे ख़त्म हो जाती है। इस पत्ती से उस पत्ती तक गई, टकरा के क्या हो, खत्म हो गई। तो शोर का भी अवशोषण करते हैं जो पेड़ पौधे होते हैं। ऑक्सीजन का निर्माण करते हैं, बिल्कुल करते हैं। आपने देखा है अभी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं, जल का उपयोग करते हैं, और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल के द्वारा ये ऑक्सीजन बनाते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन जो मिलता है ये जल से मिलता है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है, ये भी याद रखिए। अगला, वायु का प्रदूषण। पेड़ पौधे वायु का प्रदूषण कभी नहीं करते, ठीक है, वो ये कभी नहीं करते, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखें, हमारा अगला प्रश्न है पर्यावरण अपकर्ष से क्या अभिप्राय है, ठीक है। पर्यावरण अपकर्ष क्या होता है? तो अपकर्ष से मतलब ये हो गया कि जैसे प्राकृतिक आवास का विनाश कर देना, ठीक है, जैव विविधता की हानि कर देना, मतलब जो विभिन्न प्रकार के जीव जंतु या पेड़ पौधे उनको काट देना, प्राकृतिक संसाधनों के क्षरण होने से पर्यावरण को होने वाले नुकसान को पर्यावरण अपकर्ष कहते हैं। मतलब कहने का मतलब अगर प्राकृतिक संसाधनों को का जो क्षरण हो रहा है, ठीक है, उससे पर्यावरण को जो नुकसान होता है उसी को कहा जाता है पर्यावरण अपकर्ष। तो अगर आप पर्यावरण अपकर्ष को अब समझ गए हैं तो आप ये देखिए ऑप्शन, पर्यावरणीय गुणों का पूर्ण रूप से निम्नीकरण, बात सही है। अगर जो पर्यावरणीय गुण है अगर उनको उनको खत्म करेंगे, निम्नीकरण करेंगे, तो यह पर्यावरण अपकर्ष का एक हिस्सा माना जाएगा, ये बात सही है। मानवीय क्रियाकलापों के से विपरीत परिवर्तन लाना, जो मानव जनरल क्रियाकलापों के विपरीत अगर कुछ परिवर्तन लाओगे तो भी अपकर्ष के अंतर्गत आएगा, ठीक है। पारिस्थितिकी विभिन्नता के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकी असंतुलन, अगर पारिस्थितिकी में असंतुलन होता है तो भी अपकर्ष का ही हिस्सा होगा। अगला ऑप्शन हमारा क्या उपयुक्त सभी, तो ये सबके सब क्या हैं, पर्यावरणीय अपकर्ष का के माध्यम है, ठीक है। पर्यावरणीय अपकर्ष, अपकर्ष मतलब उसकी हानि पहुंचाना पर्यावरण को, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अपक्षय का विचार संबंधित, अपक्षय क्या होता है, ठीक है। पहला प्रश्न, पृथक हुए पदार्थों का संग्रह, पृथक हुए पदार्थों का जो संग्रह होता है अपक्षय नहीं होता, ठीक है, निक्षेपण होता है, ठीक है। मौसम में दैनिक परिवर्तन, मौसम में दैनिक परिवर्तन अपक्षय क्या हो, कुछ मतलब ही नहीं। एक प्राकृतिक क्रिया जो चट्टानों को सूक्ष्म कणों में विभक्त करती है, ठीक है। देखिए अब मैं आपको बताऊं, ये ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। एक होता है अपक्षय, ठीक है, एक होता है अपरदन, एक होता है अपक्षय, एक होता है अपरदन।
अपक्षय जो होता है, जैसे कठोर चट्टाने हैं उसमें सूर्य की रोशनी पड़ती है, बारिश होती है, ठीक है, हवा पड़ती है, वो क्या टूटते हैं। चट्टाने क्या करते हैं, टूट, छोटे छोटे टुकड़ों में टूटते हैं, फिर धीरे धीरे महीन टुकड़ों में टूट जाते हैं। ये क्रिया कहलाती है आपका अपक्षय, ठीक है, ये क्रिया कहती है अपक्षय, जिसे कहते हैं इंग्लिश में वेदरिंग, ठीक है, ये क्रिया होती है वेदरिंग। लेकिन जो अपरदन होता है, जैसे मिट्टी नरम चीज़ों पे, जैसे मिट्टी क्या नरम है, पानी का बहाव आया वो कट गई, एक जगह से कटी जाके दूसरी जगह उसका निक्षेपण हो गया। तो जब नरम चीज़ों पे जल पड़ता है तो अपरदित होता है, लेकिन जो कठोर चीज़ें हैं उनका अपरदन ना होकर उनका अपक्षयन होता है, ठीक है। एक प्राकृतिक क्रिया जो चट्टानों को सूक्ष्म कणों में विभक्त करती है उसको क्या कहते हैं, अपक्षय बोलते हैं, ठीक है। ये हमारा सही हो गया। अगला प्रश्न हमारा क्या है कि धारणीय कृषि का अर्थ है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर क्या होता है। सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का मतलब यह है कि जैसे अभी जो हम लोग कृषि कर रहे हैं इसमें हम लोग क्या करते हैं, ज़्यादा मात्रा में हम लोग रासायनिक उर्वरक का उपयोग करते हैं। रासायनिक उर्वरक के उपयोग करने से क्या होता है कि हमारी जो मृदा है वो अम्लीय हो जाएगी। अब चाहे मृदा अम्लीय हो चाहे वो क्षारीय हो, दोनों स्थिति में मृदा की जो गुणवत्ता होती है वो कम हो जाती है, ठीक है। यदि हम इसी प्रकार ज़्यादा मात्रा में खाद का प्रयोग, रासायनिक खाद का प्रयोग करते रहेंगे तो धीरे धीरे हमारी मृदा क्या होगी, अम्लीय हो जाएगी। जब यह अम्लीय हो जाएगी तो इसमें उत्पादन घट जाएगा। तो धारणीय कृषि का मतलब यह है कि इस प्रकार हम रासायनिक खादों का प्रयोग करें कि जो खेती आज हम कर रहे हैं, जो हमारी आज उत्पादन है, वह हमारे बच्चों के लिए भी बनी रहे। ऐसा ना करें आज हम इतना खाद डाल दें, इतना पैदा कर लें कि हमारे बच्चों के लिए इससे कुछ खाने भर का पैदा ना हो। तो धारणीय कृषि ये बताती है कि आप कृषि करिए और रासायनिक उर्वरक का भी प्रयोग कीजिए, लेकिन इतनी मात्रा में ना करिए कि ये खेत आपके बच्चों के लिए बंजर हो जाए, ठीक है। तो धारणीय कृषि ये बताती है। लेकिन अगर आप अगर और देखें हम तो अगर मृदा अम्लीय अगर हो गई है तो उसको आ, कैसे हम उदासीन करेंगे, तो उसके लिए बिना बुझा हुआ चूना, ठीक है, जिसे कहते हैं calcium oxide, calcium oxide CaO या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CaOH। ये क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए बता दे रहा हूँ कि ये डाल के क्या कर सकते हो, उस अम्लीय मृदा को उदासीन कर सकते हैं, ठीक है। उस अम्लीय मृदा को आप उदासीन कर सकते हैं कैल्शियम ऑक्साइड या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, बुझा चूना या बिना बुझा हुआ चूना, ठीक है। ये क्या है, बुझा हुआ चूना, ये क्या है, बिना बुझा हुआ चूना डाल के आप उसका उदासीन कर सकते हैं। तो ये हो गया। तो इसमें आपका कौन सा उत्तर सही हो जाएगा, भूमि का इस प्रकार प्रयोग की उसकी गुणवत्ता छुट बनी रहे, ठीक है, ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा कि इस धारणीय कृषि में यह बताती है कि भूमि का इस प्रकार प्रयोग करिए कि उसकी गुणवत्ता क्या हो, अक्षुण्ण बनी रहे, ठीक है। तो ये हो गया सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र महासंघ द्वारा पर्यावरण एवं सतत विकास पर पहला शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में, पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ यही पूछ रहा है, और कब हुआ? उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। उन्नीस सौ बानवे में पहला शिखर सम्मेलन हुआ। किस शहर में आयोजित किया गया? रियो डी जेनेरियो में, ठीक है। कहाँ आयोजित किया गया था ये? रियो डी जेनेरियो में, ठीक है। स्टॉकहोम में क्या हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, ठीक है। ये आपका सही उत्तर हो जाएगा रियो डी जेनेरियो, ठीक है। उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में थोड़ी चर्चा करें तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में क्या हुआ था? स्टॉकहोम में एक सम्मेलन हुआ था जो प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन हुआ, ठीक है। इस सम्मेलन का जो बीसवीं वर्षगांठ थी वो हुई उन्नीस सौ बानवे में, बहत्तर बीस उन्नीस सौ बानवे में। इसमें क्या हुआ, इसे पृथ्वी शिखर सम्मेलन या अर्थ समिट या पर्यावरण और विकास सम्मेलन के नाम से जाना जाता है। इसमें सबसे ज़्यादा चर्चा की गई कि जलवायु परिवर्तन या ग्लोबल वार्मिंग से कैसे निपटा जाए, ठीक है। इसी बात पर यह रियो डी जेनेरियो में सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में, और इस सम्मेलन में धारणीय विकास के लिए एक विस्तृत कार्य योजना का निर्माण किया गया। और इसका नाम क्या है? Agenda 21, क्योंकि इक्कीसवीं सदी में किस प्रकार से हम लोग विकास करें इस पे भी काफ़ी गहन मंथन हुआ था। इसलिए जो आपका यह है पृथ्वी शिखर सम्मेलन, इसको Agenda 21 के नाम से जाना जाता है कि इक्कीसवीं सदी में किस प्रकार हम विकास करें, ठीक है, कि वो विकास सस्टेनेबल हो, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग ना बढ़े, ठीक है, जलवायु परिवर्तन ज़्यादा ना हो, तो इन सब पे चर्चा हुई थी। तो रियो डी जेनेरियो में ये चर्चा हुई। उसके बाद पाँच साल में उस जो कुछ हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, वो उसमें कितना ग्रोथ हुआ ये जानने के लिए पाँच साल बाद, मतलब उन्नीस सौ बानवे पाँच सत्तानवे में न्यूयॉर्क में एक सम्मेलन हुआ, ठीक है। न्यूयॉर्क में जिसे रियो फाइव के नाम से जाना जाता है, रियो डी जेनेरियो में पहले हुआ था, रियो फाइव क्या वो न्यूयॉर्क में हुआ। अगर आपसे पूछा जाए रियो फाइव सम्मेलन कब हुआ, तो नाइनटीन नाइनटीन सेवन में ये हुआ न्यूयॉर्क में। रियो टेन के बारे में अगर पूछा जाता है तो रियो टेन जो हुआ था वो हुआ था जोहान्सबर्ग में, ये हुआ था दो हज़ार दो में, पाँच साल बाद, ठीक है। और रियो ट्वेंटी, रियो ट्वेंटी जो हुआ था आपके फिर रियो डी जेनेरियो में हुआ था, रियो डी जेनेरियो जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था उसके बीसवीं वर्षगांठ पे, ठीक है, ये जो हाँ रियो डी जेनेरियो में रियो ट्वेंटी हुआ था, ठीक है। अगर पूछा जाए रियो ट्वेंटी कहाँ हुआ, तो रियो ट्वेंटी का वहाँ कहाँ हुआ, ये रियो डी जेनेरियो में हुआ, ठीक है, बीस वर्ष बाद।
ठीक है, तो इस प्रकार से जो सम्मेलन ज़्यादा पूछे जाते हैं मैंने सबके बारे में यहाँ पे चर्चा की। तो पहला सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में हुआ था, दूसरा उसके बाद न्यूयॉर्क में हुआ, रियो फाइव, रियो टेन हुआ जोहान्सबर्ग में, रियो ट्वेंटी जो हुआ रियो डी जेनेरियो में हुआ। अगला प्रश्न हमारा है कि राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी, नीरी कहाँ स्थित है? ये आपका कहाँ स्थित है? ये आपका नागपुर में स्थित है, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ है? नागपुर में नीरी का मुख्यालय है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है N E A, N E A से क्या आशय है, ठीक है। एन ई ए का मतलब है नेशनल एनवायरनमेंट अथॉरिटी, ठीक है, ये ऑप्शन हमारा सही होता है। एन ई ए क्या है? National environment authority. अगला हमारा प्रश्न है कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यह जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है, ठीक है। विश्व मौसम, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। नैरोबी केनिया में क्या है? यहाँ पे ईपीए, ठीक, यूएनईपी, ठीक है, यहाँ पे यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, इसका मुख्यालय कहाँ है? नैरोबी में, ठीक है। नैरोबी में किसका मुख्यालय है? यूएनईपी का मुख्यालय है, ठीक है। यूएनईपी का मुख्यालय नैरोबी केनिया में है, यूएनईपी, इसका मुख्यालय कहाँ है? नैरोबी केनिया में, ठीक है। अगला है नीदरलैंड में। नीदरलैंड में किसका मुख्यालय है? नीदरलैंड में ग्रीन पीस इंटरनेशनल, ठीक है, नीदरलैंड के एम्स्टर्डम शहर में ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय, ठीक है, यहाँ पे ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय। स्टॉकहोम में क्या हुआ था? एक अर्थ समिट हुई थी, मतलब जो पर्यावरण, प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन जो हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम में हुआ था। प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम में हुआ था। ये सभी ऑप्शन आपके क्लियर हो गए। अगला प्रश्न है कि यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ है? तो अभी हमने देखा यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ है? नैरोबी केनिया में, ठीक है। नैरोबी केनिया में कहाँ है? यूएनईपी का मुख्यालय। जिनेवा में क्या है? जिनेवा में क्या है हमारा मौसम वाला, ठीक है, मौसम वाला जो विश्व मौसम विज्ञान संगठन, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का जो मुख्यालय है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। नीदरलैंड में हमने क्या बताया? नीदरलैंड में आपका एम्स्टर्डम, नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय, ठीक है। रियो डी जेनेरियो में पहला अर्थ समिट हुआ था, पहला अर्थ समिट जो हुआ था जिसे Agenda 21 के नाम से जाना जाता है, ठीक है, वो रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था, ठीक है। सबको बार बार आप देखते रहिए, ये चीज़ें आपको याद हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बार बार छोटी परीक्षाओं में ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय अवस्थित है। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? अभी हमने बताया नीदरलैंड के एम्स्टर्डम शहर में, ठीक है। ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ग्रीन पीस इंटरनेशनल नीदरलैंड के एम्स्टर्डम शहर में स्थित है। स्टॉकहोम में क्या हुआ था? स्टॉकहोम में पहला पर्यावरण मानव पर्यावरण सम्मेलन हुआ था स्टॉकहोम में उन्नीस सौ बहत्तर में। उन्नीस सौ बहत्तर में पहला मानव पर्यावरण सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में। इसके 20 साल बाद उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में, ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में क्या हुआ था, अर्थ समिट, पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, ठीक है, जिसमें ग्लोबल वार्मिंग पे काफ़ी चर्चा की गई थी। Agenda 21 भी यहाँ डिस्कस किया, किया, किया गया था कि इक्कीसवीं सदी में हमारा पर्यावरण कैसा रहे। फिर जब रियो डी जेनेरियो में रियो सम्मेलन हो गया तो रियो री, रियो फाइव कब हुआ? न्यूयॉर्क में उन्नीस सौ सत्तानवे में। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद पाँच साल बाद 2002 में जोहान्सबर्ग में हुआ था रियो टेन, उसके बाद फिर रियो ट्वेंटी रियो डी जेनेरियो में हुआ था, ठीक है। इस प्रकार बार बार आप देखते रहें, आपके प्रश्न याद हो जाएंगे। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम छाता अभियान कब पारित हुआ? ठीक है, ये पारित हुआ था उन्नीस सौ छियासी में। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम को छाता विधान भी कहा जाता है, या उन्नीस सौ छियासी में पारित हुआ था, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित है? वन नीति। भैया पर्यावरण संरक्षण करना है तो वन नीति तो लानी पड़ेगी, ठीक है, वन को बचाना होगा। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, हाँ ये भी संबंधित है, ठीक है, इसमें पर्यावरण को बचाने के लिए काफ़ी बातें की गई थी। वन नीति में भी पर्यावरण संरक्षण के लिए काफ़ी बातें की गई। औद्योगिक नीति में भी ऐसी औद्योगिक नीति हमारी अपनाई जैसी जिससे हमारा जो पर्यावरण है वो सुरक्षित रहे, ठीक है। और शिक्षा नीति, इस प्रकार की शिक्षा हम अपने बच्चों को दें कि वो पर्यावरण के प्रति जागरूक जागरूक हों। तो ये तीनों नीतियाँ, चारों नीतियाँ, वो सब के सब क्या हैं? पर्यावरण के संरक्षण से संबंधित हैं, ठीक है। सबके सब क्या है? पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। इस प्रकार यहाँ चारों ऑप्शन सही हो जाएंगे। वन नीति, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति सब के सब क्या है? पर्यावरण संतुलन को बनाए रखने के लिए आवश्यक है। National green tribunal NGT Bharat सरकार द्वारा स्थापित किया गया, यह दो हज़ार दस में स्थापित किया गया था, ठीक है। एनजीटी की स्थापना कब हुई? दो हज़ार दस में हुई। अगला प्रश्न हमारा है कि नीचे दो वाक्यांश दिए गए हैं। पहला, प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक है। तो कह रहा है कि जो प्राकृतिक वनस्पति हैं वो जलवायु का सही सूचकांक, वो बताते हैं कि प्राकृतिक वनस्पति हम देखकर ये जान सकते हैं कि कौन सी जलवायु यहाँ पे है। दूसरा कारण दिया है कि जलप्रिय पौधे आर्द्र जलवायु में पाए जाते हैं। तो ठीक है, क्योंकि जैसे हम जलप्रिय पौधों को देखते हैं तो हमें लग जाता है कि यहाँ पे बारिश ज़्यादा होती है, यहाँ जलवायु आर्द्र होगी, ठीक है। वही चीज़ तो जो कारण यहाँ दे रहा है वही तो कथन में लिखा है कि प्राकृतिक वनस्पति का जलवायु का सही सूचकांक है। मतलब प्राकृतिक वनस्पतियों के द्वारा हमें जान पाते हैं कि वहाँ पे जलवायु कैसी है, क्योंकि आर्द्र जलवायु अगर है तो वहाँ पे हमें जलप्रिय पौधे दिखाई पड़ेंगे। तो कथन और कारण दोनों सही हैं, ठीक है, उसका स्पष्टीकरण भी दे रहा है, तो ये आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा कि इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है। इको मार्क, इको मार्क किसको दिया जाता है? जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण खाद्य पदार्थ होते हैं उनको क्या दिया जाता है? इको मार्क की संज्ञा दी जाती है, ठीक है। याद रखने क्वेश्चन पूछा जाता है। और छोटे एग्जाम वाले जो आ, यूपी ट्रिपल एस सी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, और बीएड और पेट, अब तो UP triple S C PET करा रही है, ठीक है। तो जो छोटे जितने भी एग्जाम है वहाँ पे ये क्वेश्चन तो बहुत ज़्यादा आते हैं, बाकी ये सब क्वेश्चन पीसीएस लेवल तक पूछे गए हैं। नगरीकरण और औद्योगिकरण के हानिकारक हैं, ठीक है, नगरीकरण और औद्योगिकीकरण हानिकारक है किसके लिए? संतुलित विकास के लिए, ठीक है, बिल्कुल हानिकारक है, क्योंकि नगरीकरण में हम अंधाधुंध पेड़ पौधों को काट देते हैं और बड़े बड़े बिल्डिंग बना देते हैं, तो संतुलित विकास कैसे होगा? पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो विकास संतुलित नहीं हो सकता। पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के लिए भाई ये भी सही है। नगरीकरण पर्यावरण पारिस्थितिकी के लिए क्या जहर है? जैव विविधता के संरक्षण के लिए भाई जब नगरीकरण करेंगे तो जैव विविधता कैसे रहेगी? केवल आदमी रहेंगे, जीव जंतु कुत्ता बिल्ली तो रहेंगे ही नहीं वहाँ पे। तो ये सब के सब क्या हैं? सबके सब नगरीकरण औद्योगिकरण के हानिकारक प्रभाव हैं, ठीक है। जैव विविधता वहीं रहती है जहाँ पेड़ पौधे जीव जंतु सब मिल के रहते हों, ठीक है। जंगल में जाइए, वहाँ आपको जैव विविधता दिखेगी, आपको गिलहरी भी दिखेगी, आपको शेर भी दिखेगा, लेकिन ना शहर में ना तो आपको गिलहरी दिखती है ना तो शेर दिखता है, ठीक है। इस प्रकार हमारा उपयोग सभी सभी सही है, ठीक है। प्राकृतिक कृषि के अन्वेषक हैं, प्राकृतिक कृषि के जो अन्वेषक हैं वो हैं मसानोबू फुकुओका, ये जापान के थे, ठीक है। ये प्राकृतिक कृषि पे बहुत ज़्यादा जोर दिए थे, ठीक है। और Norman borlaug कौन थे? Norman borlaug जो हैं ये हरित क्रांति के जनक हैं, ठीक है। विश्व में हरित क्रांति के जनक Norman borlaug, भारत में MS swaminathan, ठीक है। तो इस प्रकार हम लोगों ने आज 25 क्वेश्चन को हल किया। ये आप लोग का पांचवा टेस्ट था सब्जेक्ट वाइज, और इस पांचवें टेस्ट का हमने बहुत ज़्यादा विस्तृत रूप से पूरा वर्णन किया, आप लोगों ने पूरा देखा। और हाँ, अगर आपको ये पसंद आया तो अपने तक ना रखिए, इसे अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, पर्सनली भेजिए, जिससे वो भी इससे लाभ ले सकें, ठीक है। दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को, जानने पहचानने वालों को, इससे क्या होगा कि हमें भी थोड़ा लाभ होगा, क्योंकि हमारे वीडियो ज़्यादा चलेंगे, हमें भी खुश खुशी होगी कि हमारे लोग इतने लोग देख रहे हैं। दूसरा, आपके दोस्तों को, आपके मित्रों को और आपके रिश्तेदारों को भी लाभ हो जाएगा, ठीक है। अच्छे नंबर आ जाएंगे, नौकरी मिल जाएगी। तो कोशिश ये है कि आप लोग के पास को हम अच्छा से अच्छा ज्ञान दे सकें, ठीक है। इसी पे कार्य जारी है। आप लोगों से अपेक्षा है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखें, लोगों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अच्छा ना लगे डिसलाइक करें, कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि मैं पढ़ने आता हूँ, कमेंट देखता हूँ कि दो चार लोग करते हैं, और भी लोग करिए, जिससे मेरी कमी भी पता चले, क्योंकि अच्छाई तो सब लोग बोल देते हैं। तो इसी के साथ ये वीडियो अब हम वाइंड अप करते हैं, ठीक है। अगला टेस्ट आज आप लोग का है और उसको आप दीजिए, फिर उसका पूरा व्याख्या करेंगे। जय हिंद, जय भारत।